Hello friends, cooking with Rupa में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप घर पर बाज़ार जैसे डोसा, आलू की सब्ज़ी और चटनी कैसे बना सकते हो। मैं आपको आसान तरीके से रेसिपी बताने वाली हूँ, सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। बगल में बेल आइकन का बटन है, उसे भी क्लिक करना ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं डोसे के जो बाज़ार में मिलते हैं चावल, वो ले लिए हैं डेढ़ कटोरी। लंबे वाले चावल लिए हैं आधा कटोरी। इन्हें भी हम डाल देंगे। ये भी चावल मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। उड़द दाल लिया है एक कटोरी। चने का दाल लेंगे हम दो चम्मच। आधा चम्मच लेंगे मेथी का दाना। मेथी का दाना ज़्यादा डालेंगे तो डोसे में कड़वाहट आ जाएँगी, इसलिए आधा चम्मच ही डालेंगे मेथी का दाना। इन्हें हम भिगो कर रख देंगे। चार से पाँच घंटे के लिए मैंने चावल दाल इन सबको अच्छे से भिगो लिया है। चावल और दाल अच्छे से भीग गए हैं तो इसे हमें मिक्सर में बारीक पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ पर डोसे का बैटर जो है बनकर तैयार है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत ही बारीक करना है पेस्ट हमें यहाँ पर। डोसे का आटा बनकर तैयार है तो हम इसमें डालेंगे तेल। रेगुलर जो हम तेल इस्तेमाल करते हैं सब्जियों में, वही तेल हमें यहाँ पर एक चम्मच डाल देना है। चीनी डालेंगे एक चम्मच। चीनी से हल्की सी मिठास आती है डोसे में और क्रिस्पी भी बनता है डोसा। कलर भी बहुत ही अच्छा आता है डोसे का। तो नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। बस नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। डोसे का बैटर यहाँ पर बनकर तैयार है। अच्छे से मिक्स करना है, नहीं तो नमक नीचे तले में बैठ जाता है। तो नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट तक मिक्स करना है। अब साइड में रख देंगे डोसे के आटे को। तो यहाँ पर अब हम बनाएंगे आलू की सब्जी। गैस के ऊपर मैंने रख दिया है कढ़ाई, उसमें डालेंगे आधी छोटी कटोरी तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा उसमें डालेंगे आधा चम्मच राई और जीरा। राई और जीरा मेरे पास हमेशा मिक्स होता है तो मैंने आधा चम्मच वैसे ही राई जीरा डाल दिया है। अच्छे से राई जीरा तड़कने के बाद अब डाल देंगे हम प्याज। दो से तीन प्याज लंबे आकारों में मैंने कट करके डाल दिए हैं। प्याज मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगता है आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए। आलू की सब्ज़ी में मैं थोड़ा प्याज ज़्यादा डालती हूँ।
कड़ी पत्ता डाल देंगे, हरी मिर्च डालेंगे कट करके। तीन हरी मिर्च डाले हैं मैंने, अगर आप चाहें तो हरी मिर्च का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्का सा प्याज का कच्चापन निकल जाएगा, इस तरह से कलर चेंज हो जाएगा तो उसमें हम डालेंगे अदरक एक इंच कद्दूकस करके। चने दाल को मैंने पहले ही भिगो कर रख दिया था तो दो चम्मच वो भी डाल देंगे चने का दाल। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें जाएगा स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। फिर से हमें अच्छे से मिक्स करना है। अब मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पर उबले हुए आलू डाल दिए हैं। आप चाहें तो आलू को पूरा स्मैश करके भी डाल सकते हो। तो फिर से हमें अच्छे से सब्जी को मिक्स कर देना है। हल्का सा स्मैश करते हुए मैंने सब्जी को मिक्स किया है। अब हरा धनिया डालेंगे। फिर से हम आलू की सब्जी को मिक्स करेंगे। अब ढक्कन बंद करके दो से चार मिनट तक हम पका लेंगे आलू की सब्जी को। दो से चार मिनट हो गए हैं तो हम चेक कर लेंगे। यहाँ पर आलू की सब्जी बनकर तैयार है। मिक्स करेंगे और एक बार गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम बनाएंगे चटनी। डोसे के साथ जो चटनी बनती है वो बनाएंगे। यहाँ पर मैंने लिया है नारियल, हरा धनिया, चार लहसुन की कलियाँ और कच्चे शेंगदाने लिए हैं, आधा चम्मच जीरा और हरे मिर्च दो से तीन लिया है। इन सबको हमें मिक्सर में बारीक पीस लेना है। चटनी को जब हम पीसते हैं तो उसमें हम नमक डालेंगे और थोड़ा सा चीनी डाल देंगे। अब यहाँ पर हम चटनी की तड़के की तैयारी कर लेंगे। गैस के ऊपर मैंने रख दिया है कढ़ाई, एक चम्मच तेल डालेंगे चटनी के लिए, आधा चम्मच राई जीरा डाल देंगे। राई जीरा अच्छे से तड़कने के बाद उसमें डालेंगे सूखे लाल मिर्च दो, कड़ी पत्ता डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे तड़के को। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। थोड़ा सा सूखे लाल मिर्च को ऊपर नीचे कर लेंगे। अब गैस का फ्लेम बंद करेंगे। अब जो चटनी हमने बनाई है तड़के को उसमें डाल देंगे। अब जब आप चटनी परोसेंगे तो अच्छे से तेल को और चटनी को सबको अच्छे से मिक्स करिए। तो डोसे के साथ खाने वाली चटनी बनकर तैयार है। चटनी को अच्छे से मिक्स करना है, नहीं तो घर में सब मुझे ही चिल्लाएंगे कि बाप रे इतना सारा तेल क्यों इस्तेमाल किया है। ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर तेल रखा है। आप सर्व करते समय अच्छे से मिक्स करिए चटनी को। तो डोसे का बैटर तो पहले ही हमने बना कर रख दिया था। अब हम डोसा बनाएंगे। गैस के ऊपर मैंने डोसे का तवा गर्म होने के लिए रख दिया है। तो डोसे का जो आटा है वो डाल देंगे। छोटी सी कटोरी लेंगे, उसमें आटा लेंगे, इस तरह से तवे पर गोल फिरा लेंगे आटे को। अब ऊपर से मैंने डाला है तेल, आधा चम्मच तेल डाला है। आप चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। तो डोसा पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। एक बार वो लाल होना शुरू हो जाएगा डोसा तो जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। देखिए कलर चेंज हो गया है तो हम डोसे को निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और आलू की सब्जी चटनी भी बहुत ही टेस्टी बनी है। तो कितने आसानी से डोसा निकल रहा है आप देख सकते हो। तो डोसे को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से और एक डोसा हम बना लेंगे। बस हल्का सा हम ऊपर से डालेंगे आधा चम्मच तेल। एक से दो मिनट लगेंगे डोसा बनने के लिए। गर्मा गर्म डोसा घर पर देखिए, बाज़ार जैसा डोसा घर पर गर्मा गर्म बनकर तैयार है।
हमेशा याद रखें, गैस का फ्लेम जब हम डोसे का बैटर डालते हैं तवे पर तो गैस का फ्लेम धीमा रखें। फिर बाद में जब डोसे का आटा डालने के बाद थोड़ी देर होने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो लीजिए गर्मा गर्म हम घर पर ही बाज़ार जैसे डोसा, आलू की सब्ज़ी और चटनी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।